हरे कृष्णा दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में। जैसा कि आप लोगों ने वीडियो का टाइटल पढ़ लिया होगा कि मोदी जी ला रहे हैं 10 लाख नौकरी और साथ में छत्तीसगढ़ में मंत्रालय में बाबुओं की जो भर्ती हुई है उसका जो सूची जारी किया है। साथ में बहुत ही महत्वपूर्ण छत्तीसगढ़ में आरक्षण की वजह से सरकारी पदों की भर्तियों पर पड़ चुका है अकाल। क्या है पूरा मामला, जल्दी से चलिए बिना किसी तरीके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब करें। सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को अति महत्वपूर्ण 10 लाख नौकरियों के बारे में बताना चाहूँगा। जाहिर सी बात है, आप सभी को सभी जानते हैं लोकसभा चुनाव 2024 में होने वाला है और उसकी तैयारी सभी जो सरकारें हैं वो कहीं ना कहीं करती है। उसी के तहत देखिएगा आज जो है खबर छपी है कि मोदी जी धनतेरस में पंद्रह हज़ार पचहत्तर हज़ार लोगों को नियुक्ति पत्र देंगे, साथ में 10 लाख नौकरी जो है वो लाएंगे और उसके जो भर्ती की प्रक्रिया है वो अगले साल 2023 तक पूरी की पूरी कंप्लीट की जाएगी, ऐसा करके बताया गया है। अब अगर हम बात करें कि ये कौन-कौन से पद है, सबसे पहले तो देखिएगा ग्रुप यूपीएससी और एसएससी के अलावा रेलवे में भी जो है पद है, रक्षा मंत्रालय में भी है, गृह मंत्रालय में भी पद है। अगर हम बात करें ग्रुप ए के तेईस हज़ार पद है यूपीएससी के, ग्रुप बी में छब्बीस हज़ार पद है और ग्रुप सी के आठ लाख पद है। उसी प्रकार रेलवे में दो लाख मतलब इक्यानवे हज़ार बोला जाए तो तीन लाख पद है। रक्षा मंत्रालय में ग्रुप बी के उनचालीस हज़ार और ग्रुप सी के दो लाख पद है। गृह मंत्रालय में एक लाख इक्कीस हज़ार पद है जो आने वाले समय में भरे जाएंगे। यहाँ पे बताया गया है कि 10 लाख नौकरियां केंद्र सरकार के 48 मंत्रालयों और विभागों के जरिए भरी जाएगी और यहाँ पे अगले साल 2023 तक इसको पूर्ण करने का लक्ष्य रखा गया है। मतलब जाहिर सी बात है युवाओं को खुश कर किया जा रहा है जो इतने सालों से अभी तक भर्तियाँ उस लेवल पे या उस मात्रा पे नहीं आ पाई थी, चाहे वो रेलवे की बात करें तो अब जो है वो आपको आने वाले समय में देखने को मिलेगी। तो अगर आप रेलवे की तैयारी कर रहे हैं या आप पुलिस की या सेना में जाना चाहते हैं तो वो आने वाले समय में आपको देखने को मिलेगी। तो देखिए ये एक प्रकार का चुनावी स्ट्रोक भी है कहा जा सकता है, लेकिन हाँ ये अच्छी बात है कि भर्तियाँ निकल रही है, बेरोजगार युवाओं को मौका दिया जा रहा है। इसी कड़ी में अगर हम हमारे छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ में आज आप सभी जानते हैं कि अर्जेंट हियरिंग लगा, लगा हुआ है। अब ये जो अर्जेंट हियरिंग आज सुप्रीम कोर्ट में लगा हुआ है वो है आरक्षण से संबंधित मामला। अब ये आरक्षण से संबंधित मामला बहुत, बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि क्या ये भर्तियों से संबंधित का आरक्षण का मामला, ऐसा नहीं है। आरक्षण के मामले पर जो है सुनवाई हो रही है और याद रखिएगा ये इसका जो निर्णय है या इसका जो भी फैसला होगा उस पर हमारी भर्तियां, प्रवेश परीक्षा, इस पर इम्पैक्ट होगा। तो कहीं ना कहीं जो रुकी ही भर्ती है वो क्लियर हो जाएंगी, जो अभी काउंसलिंग रुकी हुई है वो क्लियर हो जाते हैं, हो जाएंगे। अगर आरक्षण से संबंधित आज कुछ भी फैसला आता है, चाहे वो अंठावन परसेंट या पचास परसेंट, जो भी सुप्रीम कोर्ट फैसला करती है वो आपको हमारे द्वारा बता दिया जाएगा। लेकिन ये अच्छी बात है कि जो भी चीज़ें हो रही है जल्दी हो रही है, इससे बेरोजगार युवाओं को जो छत्तीसगढ़ में फिलहाल अभी अकाल पड़ा है वो अकाल दूर होता हुआ नजर आएगा, अगर आज जो है सुप्रीम कोर्ट कुछ फैसला दे देता है आरक्षण के संबंध में छत्तीसगढ़ से संबंधित। इसी कड़ी में अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ मंत्रालय में जो आप सभी जानते हैं जो 2021 में संयुक्त भर्ती हुआ था और उसका टाइपिंग टेस्ट भी हुआ था और उसके बाद वहाँ पे सूची जारी कर दी गई है। जैसा कि आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, देखिएगा, नवा रायपुर में महानदी मंत्रालय में बाबुओं की भर्ती के लिए 417 बाबुओं की सूची जारी की गई है, जिसमें 245 पात्र पाए गए हैं, जबकि 17 अपात्र और 145 उम्मीदवार स्किल टेस्ट में शामिल ही नहीं हुए। VYAPAM के द्वारा 2021 में भर्ती परीक्षा ली गई थी। अब मेरिट व आरक्षण के आधार पर चयन सूची जारी की जाएगी, लेकिन इसमें आरक्षण को लेकर हाईकोर्ट द्वारा दी गई व्यवस्था का असर पड़ सकता है। इसमें कई योग्य भी पात्र होने के बाद भी आरक्षण में कटौती के कारण सेलेक्ट नहीं हो पाएंगे। इस प्रकार से ये न्यूज़ है। तो कहीं ना कहीं देखिए सारी चीज़ें रेडी है, बस एक बार रोस्टर प्रणाली आ जाए और उसके बाद जब रोस्टर प्रणाली आ जाएगी तो आपको स्वतः ही देखेंगे कि छत्तीसगढ़ में भी जिस प्रकार से आ, केंद्र सरकार सभी आ, बोलना चाहिए विभागों को, लगभग 38 विभाग के मंत्रालय में जो है 10 लाख भर्ती करेगी, उसी प्रकार छत्तीसगढ़ में भी अभी फ़िलहाल जो आ, बोलना चाहिए एक जितने भी सारे पद है उसका एक डाटा कलेक्शन किया गया है और अब कलेक्शन करने के बाद इसी प्रकार से लॉट के लॉट भर्तियां यहाँ पे भी निकलेगी। जिस प्रकार से केंद्र सरकार ने किया है अलाउंस की 10 लाख भर्तियां करेंगे, उसी प्रकार से आने वाले समय में देखिएगा चुनावी मोड पे देखिएगा किस प्रकार से छत्तीसगढ़ सरकार भी आपको इसी प्रकार के लाखों में भर्तियों का जो है अलाउंस आपके सामने करेगी। फिलहाल अलाउंस तो 12,000 शिक्षक भर्ती का हो ही चुका है, लेकिन आने वाले समय में ऐसी लॉट के लॉट भर्तियां भी छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा आपको देखने को मिलेगी। तो जाहिर सी बात है कि चुनावी माहौल में कहीं ना कहीं बेरोजगार अपने आप को एक अच्छे से पढ़िएगा, इसी कारण मैं आपको बोल रहा हूँ, ताकि आप इस चुनावी माहौल में सिर्फ अपना लाभ देखिएगा। जो चुनाव में कहीं ना कहीं जब भर्तियां निकलेगी तो आप में उसका सिलेक्शन होगा, क्योंकि इस समय जो भी भर्तियां निकलेगी याद रखिएगा उसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है, चाहे वो रिजल्ट की बात हो या नियुक्ति पत्र की बात करो, कभी-कभी ऐसा होता है कोई भर्तियां कई सालों से लटकी रहती है, सारा चीज़ हो जाता है, लेकिन नियुक्तियां ऑर्डर, नियुक्ति ऑर्डर, अपॉइंटमेंट ऑर्डर ही नहीं मिल पाता। उसी प्रकार से अभी जो सिचुएशन रहती है उसमें जल्दी से रिजल्ट भी आता है, नियुक्तियां भी फटाफट होती है। तो इससे का, इस अवसर का जो लाभ है वो बेरोजगार उठाइएगा और पॉजिटिव रहिएगा। आज जो भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा बहुत ही बोलना चाहिए महत्वपूर्ण है आज का दिन सभी के लिए, तो बिल्कुल आप नज़रें टिकाए रखें, हमारा भी नज़र है इस पे, इस मामले पे। जो भी न्यूज़ आएगा आपको तुरंत दे दिया जाएगा। फिलहाल आज का न्यूज़ यहीं तक। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे और पॉजिटिव रहे।